हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर में। जैसा कि आप जानते होंगे कि कल क्लास में हमने एक न्यू चैप्टर स्टार्ट किया था, ये है फर्स्ट यूनिट जिसका नाम है Convergence of Infinite Series. इस चैप्टर में कल के क्लास में हमने आपको बताया कि किस तरीके से हम टेस्ट को लगाकर सीरीज को बताते हैं कि वो कन्वर्जेंट होगी या डाइवर्जेंट होगी। तो हमने कल कौन से क्लास में क्या पढ़े थे, कौन कौन से टेस्ट? पहला हमने पढ़ा सीटी यानी कि कंपैरिजन टेस्ट, एंड दूसरा हमने कल आपको बताया p-test. तो जब भी कंपैरिजन टेस्ट लगता है तो p-test तो लगता ही लगता है, तब उसके बाद हम बताते हैं कि ये सीरीज कन्वर्जेंट होगी या डाइवर्जेंट होगी। तो पूरा जो डिटेल था वो हमने कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट के बारे में कल की क्लास में बता दिया था। आज कई सारे सवाल इस पर बेस लगाएंगे। तो देखिए जैसा कि आप देख रहे हैं बोर्ड पर हमने क्वेश्चन लिख दिया है और क्वेश्चन इसी तरीके से आता है, कोई भी टेस्ट हो हमेशा क्वेश्चन ऐसा ही होगा, लिखा होगा टेस्ट द सीरीज और आगे सीरीज आपको दे रखी होगी। अब वो आप पर डिपेंड करता है कि आप उसमें कौन सा टेस्ट लगाकर उसमें बता सकते हैं कि ये डाइवर्जेंट होगी या कन्वर्जेंट होगी। तो वो हम आपको धीरे-धीरे बताते रहेंगे कि किस तरीके से आप इसे समझेंगे। तो अभी तक तो comparison test and p-test चल रहा है, तो यानी लगना तो ये वही है। अब देखिए कैसे करते हैं, तो जैसा कल के क्लास में सॉल्व करवाया था क्वेश्चन लास्ट में सेम वैसे लगेगा। देखिए हमने सबसे पहले डाला सॉल्यूशन, इस सीरीज को लिखेंगे, लेकिन इस सीरीज को कैसे लिखेंगे, इसके लिए लाइन लिखेंगे। कौन सी लाइन, कि द गिवन सीरीज, बिल्कुल सेम वैसा ही चलता है, ज-, बिल्कुल वैसे ही चलाएंगे जैसे कल की क्लास में आपको बता रहे थे। क्या लिखा है, the given series can be written as, मतलब इस सीरीज को जो दी गई है इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे, देखिए हमने लिखा one plus A one plus B upon में one into two into three. ये जो भाई डॉट लगा है इसका मतलब मल्टीप्लिकेशन से होता है। आगे क्या लिखा है, प्लस है, फिर है two plus A two plus B और फिर अपॉन में है two into three into four, फिर है प्लस, आगे लिखा है three plus A three plus B upon में है three into four into five. इसी तरीके से अगला स्टेप क्या होगा, four plus A four plus B upon में यहाँ पे थ्री से, तो अगला हो जाएगा four into five into six. तो ये सीरीज ऐसे चलती जाएगी। तो आप बताइए इसका nth टर्म क्या होगा। बीच में तो कई नंबर ऑफ टर्म्स होंगे, लेकिन एन टर्म कैसा होगा, तो एन टर्म निकालना बताया। देखिए कैसे निकालेंगे, सीरीज कहां से स्टार्ट हो रही है, वन से। तो देखिए अभी केवल इस ब्रैकेट को देखिए, वन टू थ्री, ऐसे आगे फोर होगा, फाइव होगा, सीरीज ऐसे चलती रहेगी। तो जब सीरीज वन से स्टार्ट होती है तो nth टर्म क्या होगा, एन होगा। अब देखिए सभी में ए जुड़ रहा है, सभी में आगे भी जुड़ता रहेगा, तो nth टर्म में भी ए जोड़ दिया, तो पहला तो काम हो गया। अगला देखिए यहाँ पे ये भी सीरीज वन से स्टार्ट हो रही है, वन टू थ्री, मतलब यहाँ पर भी nth टर्म एन होगा और प्लस में देखिए सभी में बी है तो इसमें भी बी होगा, अपॉन लगाया। अब देखिए आगे यहाँ पे क्या है, ये वाला पहला टर्म देखिए वन टू थ्री, तो मतलब पहला पहला टर्म देखिए, अगले में फोर होगा, फिर अगले में फाइव होगा पहला टर्म। तो इसके लिए क्या होगा, वन से सीरीज स्टार्ट हुई तो nth टर्म क्या हुआ, एन हुआ। उसके बाद देखिए फिर इस सीरीज सेकंड टर्म देखिए जो अपॉन में लिखा है टू।
थ्री फोर। अब सीरीज कहाँ से स्टार्ट हो रही है, टू से स्टार्ट हो रही है। तो जब टू से स्टार्ट होती है तो nth term क्या होता है, एन प्लस वन होता है। भाई एन का मान रखते रहेंगे, आपको ऐसे सीरीज बनती रहेगी। अब इनके बीच में सब मल्टीप्लीकेशन ही चल रहा है, कोई सिंबल नहीं लगा रहे हैं ना। अब देखिए लास्ट वाला क्या है, थ्री फोर फाइव। अब थ्री से सीरीज स्टार्ट हुई है, ऐसे थ्री है फोर है फाइव है, आगे सिक्स होगा। तो जब थ्री से सीरीज स्टार्ट हो रही है तो एक और इसमें ऐड कर देंगे, क्या हो जाएगा, एन प्लस टू हो जाएगा। तो ये हमने इसका nth term निकाल लिया। तो आपको देखिए कितनी आसान तरीके से हमने एन टर्म निकालना सिखा दिया। अब हम इसे कुछ मानते थे तो मान लीजिए यहाँ लेट कर लेंगे सिग्मा यू एन बराबर, ठीक है, इसे सिग्मा यू एन मान लिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इस सारे स-, जो हमारे टर्म्स है इसे हटाकर केवल हम एन टर्म को लेंगे। लेकिन जब हम एन टर्म लिखते हैं, सारे टर्म्स हटा रहे हैं, सब हमारे समेशन में है, मतलब सारे स-, अ, किसमें लिखे हैं, जो मतलब प्लस का सिंबल लगा है, तो क्या करेंगे, सिग्मा लगा के लिखेंगे। तो देखिए अगले में हम क्या लिखेंगे, यहाँ लिखा सिग्मा यू एन, ये जैसा चल रहा है चलने दिया, वो वाला टर्म लिखेंगे n plus A n plus B upon में n, n plus one and n plus two लिख लिया। लेकिन अगर केवल ये लिखा है तो गलत हो जाएगा, हमें इसके आगे क्या लगाना पड़ेगा, समेशन का सिंबल लगाना पड़ेगा, यानी कि सिग्मा लगाना पड़ेगा। ये सिग्मा जैसे हटाएँगे वैसे ही ये सीरीज खुल जाएगी। आ गया समझ में, यही हमने आपको बताया था। अब अगले स्टेप में सिग्मा हटाकर लिख लीजिए, ये आ जाएगा n plus A n plus B upon में n, n plus one and n plus two. तो ये आ गया। देखिए यहाँ दोनों से हमने सिग्मा हटा दिया। अब हम क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे हमारा comparison test and p test. और p-test, जब हम Comparison test निकालते हैं तो दो फंक्शन, वहाँ पे दो सीरीज की जरूरत पड़ती है, एक यूएन और एक वीएन। तो यूएन तो आपके पास है, वीएन निकाल लेते हैं। तो वीएन पहले निकाल लेते हैं, फिर अप्लाई करेंगे टेस्ट को। तो वीएन कैसे निकालते हैं बताया था, ऊपर जो भी एन की हाईएस्ट, बस देखिए एन की हाईएस्ट पावर ही हम वीएन निकालते हैं। तो एन की हाईएस्ट पावर ऊपर देखनी है, नीचे देखनी है, बस that's all. तो देखिए यहाँ पे एन की पावर कितनी है वन, यहाँ एन की पावर कितनी है वन, मतलब एन एन क्या हो गया एन स्क्वायर, दोनों मल्टीप्लीकेशन में है और यहाँ पे कोई सिंबल तो चल नहीं रहा है, तो यानी अब टोटल क्या हो गया, टोटल एन की पावर कितनी हो गई एन स्क्वायर। ऐसे नीचे देखिए सारे मल्टीप्लीकेशन में, तो एन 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 तो तीनों मिलकर क्या हो जाएगा एन क्यूब, तो यही हाईएस्ट पावर हो गई इसकी। इसे सॉल्व करेंगे कितना आएगा वन अपॉन एन आएगा। तो वी एन का मान मिल गया। अब अप्लाई करेंगे हमारा Comparison test, तो लिखा अप्लाई Comparison test, अप्लाई कर दिया Comparison test. तो Comparison test क्या होता है, limit n tends to infinity चलता है और होता है U N upon V N, बराबर लगाते हैं, यू एन की जगह ये वैल्यू रखेंगे n plus A N plus B upon में n, n plus one, n plus two लग दिया। अब देखिए इसी के अपॉन में वी एन की, इसके नीचे वी एन की वैल्यू आएगी वन अपॉन एन, लेकिन जब ये वन अपॉन एन ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, एन अपॉन वन हो जाएगा। अब देखिए एक एन से एक एन कैंसिल हो गया, क्या बचेगा, इतना टर्म आपके पास केवल इतना बचा है। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, हमने आपको बताया था कि अपॉन वाला जो भी आपका चल रहा है, क्योंकि हमें लिमिट लगानी है, अगर आप डायरेक्ट लिमिट लगा देंगे तो अपॉन में इन्फिनिटी बन जाएगा और फिर सवाल जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो और अगर देखिए देखा जाए तो ऊपर भी इन्फिनिटी बन रहा है, यानी इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी है तो इनडिटरमिनेट फॉर्म बन जाएगी। तो ऐसा नहीं करना है, क्या करते हैं, अगर नीचे जो भी लिमिट वाला सिंबल चल रहा है, एन अगर चल रहा है तो उसको कॉमन ले लेते हैं। देखिए कैसे कॉमन लेंगे, यहाँ पर भाई लिमिट भी लगेगी, यहाँ लगा दी limit n tends to infinity. क्यों लगाई, क्योंकि यहाँ पे केवल वैल्यू पुट करी, इधर चल रही है तो इधर भी चलेगी। देखिए अगर आप इन्फिनिटी यहाँ रखेंगे, यहाँ भी इन्फिनिटी रखेंगे तो इनडिटरमिनेट फॉर्म बन जाएगी। तो इसलिए क्या करेंगे, जो भी एन होता है उसे कॉमन निकाल लेते हैं बाहर। देखिए कैसे लेंगे, यहाँ ऊपर वाले से भी दोनों एन कॉमन निकाल लेंगे, ये आ गया एन स्क्वायर, यहाँ से एन निकाला, यहाँ से एन निकाला, एन स्क्वायर हो गया, ठीक है। ब्रैकेट में क्या बचेगा, one plus a upon n, और यहाँ बचा one plus b upon n. देखिए यहाँ से एन निकाला तो ये वाला इसके नीचे पहुंच गया, यहाँ से एन निकाला तो ये इसके नीचे पहुंच गया, और दोनों एन निकाले तो एन स्क्वायर हो गया। अब अपॉन में सेम ऐसे ही करेंगे, यहाँ से भी एन स्क्वायर निकालेंगे, मतलब एक एन यहाँ से एक एन यहाँ से, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, one plus one upon n, one plus two upon n आ गया। आप देखिए ऐसा करने से एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कैंसिल हो गया, और यहाँ पर आगे क्या चल रही है, लिमिट भी चल रही है एन टेंड्स टू इन्फिनिटी। अब देखिए अब हमारा इतना केवल बचा है। अब आप लिमिट टेक करिए, जब हम लिमिट यहाँ टेक करेंगे तो one plus a upon infinity, किसी के भी अपॉन में इन्फिनिटी हो तो ये इनडिटरमिनेट फॉर्म है, तो यानी कि अगर अपॉन में यानी डेनोमिनेटर में इन्फिनिटी आता है तो हम क्या करते हैं, उसे जीरो कर देते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्या आएगा, वन प्लस जीरो। कैसे आया, देखिए वन लिखा प्लस लगाया, ए अपॉन इन्फिनिटी क्या बन गया, जीरो। ऐसे ही ये देखिए one plus b upon infinity क्या हो जाएगा, जीरो। कब कर रहे हैं, जब हम लिमिट को टेक कर रहे हैं तब। अब देखिए ये क्या हो जाएगा, one plus one upon infinity, ये भी जीरो हो गया। उसके बाद ये देखिए one plus two upon infinity, ये भी जीरो हो गया। यानी फाइनली ये हम जब सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, वन आया। यानी u n upon v n जब अपने लिमिट लगा के टेक किया तो कितना आया, वन आया। और वन क्या है, एक फाइनाइट नंबर है, ऐसे ब्रैकेट में लिखकर दिखा देंगे। लेकिन ये सीरीज कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट, तो ये तो पता चलेगा जब हम p-test लगाएंगे। तो देखिए इसके आगे का सवाल, अब यहाँ पे हम लिखेंगे अप्लाई p-test, अप्लाई करते हैं p-test। तो p-test क्या होता है, सिग्मा वी एन बराबर, देखिए सिग्मा वी एन जो होता है आपको इससे बराबर रखना पड़ता, मतलब वन अपॉन एन की पावर पी के होता है, लेकिन हमें इसकी वैल्यू पता है। देखिए वी एन की वी एन का मान कितना है, वन अपॉन एन, ये तो निकाल चुकी है, लेकिन इधर सिग्मा लगाया तो इधर भी सिग्मा लगा दीजिए। अब इसे कंपेयर करेंगे, यहाँ लिखेंगे कंपेयर विद किससे कंपेयर करते हैं, सिग्मा वन अपॉन एन की पावर पी, ये स्मॉल पी बनेगा, ठीक है। देखिए सिग्मा लगा था, लगा दिया वन के सामने वन है, अपॉन में एन के सामने एन है। जब कंपेयर करेंगे तो पी का मान कितना आएगा, यहाँ पावर में कुछ नहीं है तो कितना होगा, वन होगा, यानी कि एन का मान यहाँ कितना आ गया, एन का मान आ गया है वन, तो इसलिए लिखेंगे p is equals to one. अब इस p से पता चल जाएगा कि हमारी जो सीरीज है वो कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट। देखिए हमने आपको दो कंडीशन बताई थी कि अगर p का मान ग्रेटर देन वन हो तो, तो हमारी सीरीज कहलाएगी कन्वर्जेंट, ठीक है। और अगर p का मान लेस देन या इक्वल वन हो तो क्या कहलाएगी सीरीज डाइवर्जेंट। तो ये क्या आया है, E का, p का मान बराबर वन आया, तो ये सेकंड कंडीशन अप्लाई कर रहा है ना, तो यहाँ क्या लिखेंगे, इसलिए करके लिखेंगे hence by p test, hence by p test, uh, hence by p test, uh, sigma Vn is divergent। अब देख लीजिए अगर यहाँ पे मान इसका एक आ गया या एक से कम आए तो डाइवर्जेंट होगा, अदरवाइज कन्वर्जेंट। तो ए बराबर आ गया तो डाइवर्जेंट हो गया, यानी वी एन डाइवर्जेंट हो गया। जब वी एन डाइवर्जेंट हो गया तो भाई यू एन जो सीरीज होगी वो भी तो क्या हो जाएगी, डाइवर्जेंट हो जाएगी। तो यहाँ पे लिखेंगे so sigma U N be the also divergent. अगर यहाँ पर कन्वर्जेंट होता तो ये भी कन्वर्जेंट होती। ये किस पर डिपेंड करता है, हमारे वी एन पर डिपेंड करता है। अगर वी एन कन्वर्जेंट होगा तो यू एन भी क्या होगा, कन्वर्जेंट। लेकिन अगर वी एन डाइवर्जेंट है तो यू एन भी क्या होगा, डाइवर्जेंट होगा। तो बस ये सीरीज क्या कहलाएगी जो दे रखी है गिवन सीरीज क्या है हमारी, डाइवर्जेंट है। तो सबसे पहले आप इस पूरे का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये सवाल बहुत आसान होते हैं, लेकिन कब, जब आपके समझ में आने लगे तब, वरना अभी देखिएगा दस टेस्ट लगवाएंगे आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि हो क्या रहा है। लेकिन अगर आप ध्यान से समझेंगे जैसे हम आपको समझा रहे हैं तो बहुत ईजी लगने वाले हैं, कुछ भी टेंशन नहीं है और पंद्रह नंबर फ्री में मिलेंगे। क्योंकि अगर आप ये दसों टेस्ट के केवल आपको क्या याद करना है, ये रूल याद करना है जो हमने आपको कल बताया था ना, जिसमें से दो, दस में से दो टेस्ट तो बता चुके हैं। दो टेस्ट में आपको ये वाला फॉर्मूला याद रखना है कि limit n tends to infinity U N upon V N होता है। मान तो केवल मान निकाल के रखने होते हैं यहाँ पे। और p-test में क्या होता है कि सिग्मा वी एन को कंपेयर करते हैं, इससे बस बात खत्म, इतना ही याद करना है दोनों टेस्ट में। तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। अब कुछ और कई सारे क्वेश्चंस हैं उन्हें भी सॉल्व करवा देते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए ये कुछ हमने क्वेश्चंस लिखे हैं, ये सारे क्वेश्चंस एक जैसे ही लगेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ आपको फॉर्मूले पता होने चाहिए। जैसे कि कुछ हमने नीचे फॉर्मूले लिखे हैं और ये फॉर्मूले पहले भी आपको बता चुके हैं, जैसे कि साइन एक्स की सीरीज, कॉस एक्स की सीरीज और लॉग वन प्लस एक्स की सीरीज। ये तो सारे फॉर्मूले पता ही होंगे आपको, इनडिटरमिनेट फॉर्म में पहले ही बता दिया था, ना देखे हो एक बार देख लीजिए।
ये साइन एक्स की सीरीज का फॉर्मूला है, ये कॉस एक्स की, ये लॉग वन प्लस एक्स की। ये हो सकता है आपके लिए नया हो, लेकिन ये अभी हो सकता है आपको नया नया लग रहा हो, लेकिन देखा देखा लग रहा होगा, क्योंकि ये फॉर्मूले आप पढ़ चुके होंगे ट्वेल्थ या इलेवेंथ क्लास में। बाइनोमियल थ्योरम, जिसे हिंदी में द्विपद प्रमेय कहते हैं। देखिए कैसे एक्सपेंड होती है बाइनोमियल थ्योरम। देखिए वन प्लस एक्स की होल ऑफ पावर एन है, तो बाइनोमियल थ्योरम कैसे एक्सपेंड करेंगे। देखिए सबसे पहले जितनी पावर है उसे एक्स के कोफिशिएंट में ले आते हैं। देखिए क्या लिखा, वन प्लस जो हमारा पावर था उसको पावर को x के साथ में ले आए, मल्टीप्लाई में ले आए, हो गया वन प्लस एन की एन एक्स हो गया। ये दो टर्म ही बस आपको याद रखने हैं। क्या करते हैं बाइनोमियल थ्योरम में, पावर को x के साथ ले आते हैं। इतना आ गया समझ में। अब एक स्टेप और समझ लीजिए, क्या किया, यहाँ पे n है केवल, तो अगले में क्या होगा, n n minus one हो जाएगा, मतलब n था वो तो रहेगा, एक और कम हो जाएगा n minus one. आगे देखिए x की पावर वन है तो अगले में x की पावर टू हो जाएगी, जितनी पावर उतना नीचे फैक्टोरियल उसका हो जाएगा। अगर जब ये अगला स्टेप हो गया तो अगले स्टेप में क्या होगा, यहाँ n n minus one है, अब अगले में एक और पावर कम हो जाएगी, देख मतलब एक और टर्म कम हो जाएगा। देखिए n n minus one n minus two हो गया। अब देखिए x की पावर टू है, यहाँ x की पावर थ्री हो गया, जितनी पावर उतना फैक्टोरियल, ऐसे ही ये सीरीज आगे चलती चली जाएगी। अगर यहाँ बीच में माइनस होगा तो इसमें भी वही फॉलो करेंगे जो अभी हमने आपको बताया। क्या बताया कि पावर को x के कोफिशिएंट में ले आए, ले आए, हो गया वन माइनस एन एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे ये बताया वैसा ये भी खुलेगा, बस इसमें इतना होगा, यहाँ माइनस चल रहा है तो ये सीरीज में अल्टरनेट चलेंगे, मतलब कि पहला प्लस माइनस प्लस माइनस इस तरह से। लेकिन अगर प्लस है बीच में तो सारा जो हमारा पूरी एक्सपेंड सीरीज होगी उस सब में क्या होंगे, प्लस होंगे, ठीक है। अब देखिए एक एक करके इन सवालों को सॉल्व कराते हैं। सबसे पहले सवाल नंबर पहला, तो हमने यहाँ लाइन खींची और लिखा सॉल्यूशन नंबर वन। देखिए यहाँ पे पहला सवाल क्या दे रखा है, sigma sine one upon N. तो इन सवालों में सबसे पहले क्या करना है, आपको मानना है। तो लिख दिया लेट सिग्मा यू एन बराबर sigma sine one upon N. मतलब क्या किया, जो भी हमें सीरीज दे रखी है उसे सिग्मा यू एन मान लिया। अभी तक जो सीरीज आ रही थी वो पूरी एक्सपेंड सीरीज थी, हम क्या करते थे केवल डायरेक्ट एन टर्म उतार के लिख लेते थे। इसमें डायरेक्ट हमें दिख रहा है कुछ भी सीरीज है नहीं, सिग्मा लगा लगाया दिख रहा है तो कुछ करना ही नहीं है। अगले स्टेप में क्या करेंगे, सिग्मा हटाकर लिखेंगे, तो हमने वही हटाकर लिख दिया। अब सवाल लगेगा वैसे ही, बस यहाँ पर आपको फॉर्मूला खोल देना है साइन एक्स का, मतलब साइन एक्स की सीरीज वाला फॉर्मूला खोलना है जो हम आपको यहाँ पे बता चुके हैं। बता याद भी कराया था कि साइन एक्स और कॉस एक्स की सीरीज दोनों अल्टरनेट में होती है। साइन की सीरीज एक्स से स्टार्ट होती है, कॉस की सीरीज वन से स्टार्ट होती है। साइन की सीरीज ऑड नंबर्स में चलती है, कॉस की सीरीज इवन नंबर्स में चलती है, दोनों में फैक्टोरियल तो होता ही है अपॉन में। देखिए तो वही अप्लाई करेंगे। यहाँ पे एक्स का काम कौन कर रहा है, वन अपॉन एन। ये जो वन अपॉन एन है ये भाई x का काम कर रहा है, तो जहां जहां हमारे फॉर्मूले में x होगा वहां पे वन अपॉन एन रख देंगे। तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा यू एन बराबर, पहला आएगा x, आ गया x का मतलब one upon n, x minus one upon factorial three, तो वन अपॉन एन की पावर कितनी हो जाएगी, होल ऑफ थ्री हो गई। अब देखिए आगे हमने लगाया प्लस लिखा वन अपॉन फैक्टोरियल फाइव और लिखा वन अपॉन एन की होल ऑफ पावर कितनी हो जाएगी five and so on, minus लगा दिया एंड सो ऑन। इस तरह से सीरीज आगे स्पेंड होगी। देखिए पहला क्या होगा, एक्स से स्टार्ट हुई, अल्टरनेट में चली, फैक्टोरियल चल रहा है। देखिए ऑड नंबर है, जितनी पावर उतना फैक्टोरियल, जितनी पावर उतना फैक्टोरियल। अब अगर हम एक स्टेप इसमें सही कर दें कि अगर हम इस ब्रैकेट को हटाकर ये जो पावर है इसे यहाँ पे लगा दें, सेम इसी तरीके से इस ब्रैकेट को हटाकर ये जो पावर है इसे हम यहाँ पे लगा दें, तो क्या गलत हो जाएगा? गलत नहीं होगा। क्या किया, देखिए पावर होल ऑफ थी, यहाँ पे पावर वन की पावर थ्री, एन की पावर थ्री, तो वन की पावर थ्री का तो मतलब वही हुआ वन, तो नीचे आ जाएगी पावर। ऐसे इसमें देखिए वन की पावर फाइव, एन की पावर फाइव, तो एन की पावर फाइव जैसा है वो तो वैसा रहेगा, लेकिन वन की पावर फाइव का तो मतलब वन ही हुआ, तो इसलिए एक स्टेप सॉल्व कर दिया यहाँ पर। अब देखिए क्या करेंगे, Comparison टेस्ट लगाने के लिए वीएन की जरूरत पड़ती है, तो अब हम लगाए निकालेंगे वीएन। तो अभी तक वीएन निकालने का तरीका क्या था, जो भी हाईएस्ट पावर एन की होती है उसे लिख लेते हैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में, ठीक है। लेकिन इन सवालों में क्या होगा, एन अगर आप देखेंगे तो ये सीरीज कहाँ तक जा रही है पता नहीं है ना, कहीं तक भी जा सकती है, क्योंकि अभी यहाँ ऑड नंबर्स है, तो ऑड नंबर्स तो कई सारे होते हैं ना, बता नहीं सकते कहाँ तक ये सीरीज जा रही है। तो जब भी इस तरीके का सवाल हो तो जो भी फर्स्ट टर्म होता है उसे ही हम क्या मान लेते हैं, वीएन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वीएन कितना हो जाएगा, वन अपॉन एन हो गया। आ गया समझ में। अब देखिए अब अप्लाई करेंगे यहाँ पे Comparison टेस्ट, तो लिखा अप्लाई Comparison टेस्ट। तो Comparison टेस्ट क्या होता है, limit n tends to infinity U N upon V N लिख दिया। अब देखिए यू एन का मान इतना, वी एन का इतना, दोनों रख देते हैं। ये आ जाएगा limit n tends to infinity, ये आ गया one upon n minus one upon factorial three one upon n cube, फिर क्या है प्लस है one upon factorial five one upon n की पावर फाइव एंड सो ऑन लगा दिया, ब्रैकेट लगा दी। अब देखिए अपॉन में वी एन का मान कितना है, वन अपॉन एन। अब हमने आपको बताया नीचे जितना भी एन है, मतलब जो लिमिट के साथ एन चलता है ना, तो एन को कैंसिल करना होता है। कैसे कैंसिल करेंगे, तो वन अपॉन एन है अपॉन में, तो ऊपर से भी वन अपॉन एन निकाल लेते हैं जिससे कि कैंसिल हो जाएगा। तो वन अपॉन एन इस वाली सीरीज से हम बाहर निकालेंगे, जब बाहर निकालेंगे तो वन अपॉन एन से वन अपॉन एन कैंसिल हो जाएगा। अब हम डायरेक्ट लिख रहे हैं, कैंसिल वाला टर्म हटाकर डायरेक्ट लिख रहे हैं, इतना बचेगा। देखिए लिखा limit N tends to infinity, ये आ जाएगा one minus one upon factorial three, one upon n square plus one upon factorial five, one upon n की पावर आ जाएगा four minus and so on. देखिए इतना टर्म बचा, कैसे बचा एक बार देख लीजिए। यहाँ से जब आपने वन अपॉन एन निकाला तो जब निकाला तो यहाँ तो वन बचेगा, माइनस लगाया वन अपॉन फैक्टोरियल थ्री लिखा, यहाँ से भी तो भाई एन निकालना है, पूरी सीरीज से निकालना है। यहाँ से जब आपने एन निकाला तो एक एन कम हो गया, हो गया, यहाँ से भी एक एन कम हो गया, अब तो समझ में आ गया, यानी वन अपॉन एन से वन अपॉन एन कैंसिल हो गया। अब इतना स्टेप बचा। अब लिमिट लगाइए, लिमिट जैसे ही हम यहाँ पे टेक करेंगे तो लिख देते हैं हम यहाँ पे टेकिंग लिमिट। जब लिमिट टेक करेंगे तो देखिए यहाँ पे एन है तो यहाँ इन्फिनिटी आएगा, वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो, और ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, मल्टीप्लिकेशन चल रहा है। यहाँ पर भी एन है, ये भी जीरो, यानी आगे जितने भी टर्म्स होंगे वो सारे जीरो बन जाएंगे, केवल क्या बचेगा वन। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे लिमिट इसमें लग नहीं सकती क्योंकि एन है, तो एन अगर मतलब कि वन है, अगर एन होता तो लिमिट लगती, लेकिन एन यहाँ है ही नहीं, तो यानी यहाँ पे कितना आ जाएगा लिमिट लगाने के बाद ये सारा जीरो हो जाएगा और वन माइनस जीरो कितना आ गया, वन आ गया। तो ये हमने निकाल लिया है कंपैरिजन टेस्ट, यानी U N upon V N निकाल लिया, और वन आया है, वन का मतलब क्या है, ये फाइनाइट आ गया है। और हमने आपको कंपैरिजन टेस्ट में बताया ही था कि जो भी नंबर आएगा जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो फाइनाइट आएगा। आ रहा है फाइनाइट, फाइनाइट का मतलब है काउंटेबल तो है। अब क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे p-test। तो यहाँ लिखा हमने अप्लाई p-test। तो p-test के लिए क्या करेंगे, देखिए p-test के लिए हमने लिखा sigma one sigma V N, तो लिखा सिग्मा वी एन। अब वी एन का मान पता है वन अपॉन एन है, सिग्मा लगा के लिख देंगे इधर यहाँ पे वन अपॉन एन, इसे कंपेयर करेंगे तो यहाँ लिखा compare with sigma one upon n की पावर पी। अब जब आप दोनों को कंपेयर करेंगे तो पी का मान कितना आ जाएगा भाई, यहाँ पे पी का मान वन आ जाएगा, तो यहाँ लिख देते हैं इसीलिए करके, इसलिए p बराबर वन। अब आप खुद बताइए अगर p का मान वन है तो सीरीज क्या कहलाएगी, डाइवर्जेंट कहलाएगी। तो आगे क्या लिखेंगे, हेंस करके लिख देंगे कि hence by P test sigma V N is divergent, divergent so sigma U N be the also divergent. जब ये डाइवर्जेंट आ गया है तो हमारा जो यूएन होगा वो भी क्या होगा, डाइवर्जेंट होगा। तो ये लीजिए पहला जो सवाल है कंप्लीटली सॉल्व हो गया है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे थर्ड वाला लगा रहे हैं, सेकंड से पहले थर्ड लगा लेते हैं क्योंकि देखिए दोनों सिमिलर हैं, बस यहाँ पे देखिए आगे वन अपॉन एन चल रहा है, सेम वही इसी तरीके से लगेगा, वैसे आप भी लगा सकते हैं। आप बस यहाँ पे क्या करेंगे, वन अपॉन एन बढ़ा लेते हैं। ये हम तीसरा वाला सवाल लगा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे भी वन अपॉन एन आ गया, सिग्मा हटा के लिख लिया। आगे यहाँ पे देखिए हमने ब्रैकेट लगा दी बड़ी सी और यहाँ पे वन अपॉन एन लिख दिया। क्या हमने यहाँ पे किया है, इसकी सीरीज पूरी एक्सपेंड कर दी और ये वाला वन अपॉन एन ये चल रहा है। अब क्या करना है, इस वन अपॉन एन को अंदर भेजना है, अंदर भेज देते हैं तो यहाँ पे ये आ जाएगा। देखिए हमने यहाँ पे लिखा यू एन बराबर, जब आप इसे अंदर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन एन स्क्वायर हो गया, ठीक है, minus one upon factorial three, one upon n की पावर फोर हो गया, plus one upon factorial five, यहाँ क्या हो जाएगा, एन की पावर सिक्स हो गया, माइनस एंड सो ऑन, इतना ही तो आ जाएगा। अब यहाँ पे वी एन निकालते हैं, इसी के नीचे आपको वी एन निकालना है। वी एन हमने आपको बताया पहला टर्म वी एन कहलाएगा, मतलब वी एन हो गया वन अपॉन एन स्क्वायर। अब वही है, आपको Comparison टेस्ट लगाना है, यहाँ पे हो जाएगा स्क्वायर, ये हो जाएगा पावर फोर, और यहाँ क्या हो जाएगा पावर सिक्स हो जाएगा, ठीक है। अपॉन में यहाँ क्या चल रहा है one upon n square, V n का मान रख दिए मान। अब देखिए one upon n square cancel करना है, तो आपको ऊपर से one upon n square common लेंगे, कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ वन बचा, माइनस यहाँ पे बचेगी पावर कितनी बचेगी, देखिए फोर है, टू निकाल ली तो भाई बचेगी टू ही, यहाँ सिक्स है, टू निकाल ली कितनी बचेगी, फोर ही बचेगी। अब देखिए कॉमन निकाल के ये दोनों तो हो गए कैंसिल, इतना स्टेप बचा। लिमिट टेक करेंगे, यहाँ एन है, यहाँ एन है, बाकी सारे टर्म में भी एन होगा, बाकी सारे जीरो बन गए, केवल वन बचेगा, सब कुछ भी सेम वैसे ही चलेगा। अब क्या करेंगे, p-test अप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे क्या है मान वी एन का वन अपॉन एन स्क्वायर है, कंपेयर करेंगे तो p का मान कितना आ जाएगा, टू हो जाएगा, और टू क्या है, ग्रेटर देन वन है। अब बताइए p का मान अगर ग्रेटर देन वन हो तो यहाँ पर क्या आ जाती है सीरीज हमारी, ये सीरीज हो जाएगी अब डाइवर्जेंट की जगह कन्वर्जेंट, और जब वी एन हो जाएगा कन्वर्जेंट तो हमारा यू एन भी क्या कहलाएगा, ऑल्सो बी the convergent. तो समझ में आ गया, ये लीजिए थर्ड नंबर सवाल भी सॉल्व हो गया। अब इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब उसके बाद देखिए अब हम लगाते हैं सेकंड नंबर। सेकंड नंबर में क्या होगा, इसमें कॉस की सीरीज खुलेगी, तो देखिए इसमें हमने इसे हटाया और साइन की जगह क्या आ गया, ये लीजिए साइन की जगह आ गया कॉस, तो इसे हम इरेज कर देते हैं और ये आ गया, इसमें भी साइन की जगह कॉस आ गया, ठीक है। और यहाँ पे इसे इरेज कर देते हैं, यहाँ पे कॉस एक्स की सीरीज खुलेगी, यहाँ पर भी एक्स का काम वन अपॉन एन कर रहा है, ये सीरीज आपके सामने लिखी है, एक्स जहां जहां है वहां वहां वन अपॉन एन चलेगा, तो ये आ जाएगा पहला स्टेप वन माइनस यहाँ आ जाएगी टू, या क्योंकि ये ऑड इवन नंबर्स में चलती है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा फैक्टोरियल टू पावर में टू, यहाँ आ जाएगा फैक्टोरियल फोर पावर में फोर, ऐसे सीरीज ये चलेगी। अब आगे देखिए यहाँ पे जब आप इसमें वी एन निकालेंगे, ये तो पूरा स्टेप नहीं लिखना होगा क्योंकि यहाँ पर तो उसमें वन अपॉन एन चल रहा था तो हमने मल्टीप्लाई कर दिया, डायरेक्ट यहाँ पे वी एन निकालेंगे। देखिए यहाँ पे हमने निकाला वी एन थोड़ा सा सही करके आप लिखिएगा, देखिए यू एन निकल गया है वी एन निकाला। तो वी एन का हमने आपको बताया, पहला टर्म वी एन कहलाता है मतलब ये आ गया वन। अगर हम इसमें नीचे एन की पावर ज़ीरो लिख दें तो क्या कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। हमने आपको पता ही होगा कि किसी की भी पावर ज़ीरो हो, उसका मान तो वन ही होगा। तो जब अपॉन में वन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, वन अपॉन वन आएगा तो वन ही। बस हमने इसे एन की पावर ज़ीरो यहाँ पर इसलिए लिखा क्योंकि हमें कंपेरिजन टेस्ट में इसकी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, सॉरी p-test में इसकी जरूरत पड़ती है इसलिए, ठीक है। सॉल्व करेंगे आएगा तो वन ही, ठीक है। अब देखिए अब अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे कंपैरिजन टेस्ट, ये लिखा। अब यहाँ पे इसका मान पूरा चेंज हो जाएगा, चेंज करते हैं, ये चल रहा है वन माइनस यहाँ है टू, ये भी होगा टू, ये भी यहाँ पे पूरा चेंज हो जाएगा। और अपॉन में भी देखिए वी एन का मान कितना है, वन है, रख दिया। यहाँ पे चेंज करते हैं वन माइनस फैक्टोरियल टू, यहाँ पावर में टू, यहाँ फैक्टोरियल फोर, यहाँ पावर में फोर, सॉल्व कर दिया। अब देखिए यहाँ पर आपको नीचे कुछ नहीं कैंसिल करना है, यहाँ तो नीचे वन ही चल रहा है। अगर एन होता तब कॉमन लेते, कॉमन लेने की यहाँ कोई जरूरत ही नहीं है, तो ये वाली लाइन का कोई काम ही नहीं होगा, मतलब ये वाली लाइन अब आपको नहीं लिखनी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या बचा, जब आप यहाँ डायरेक्ट लिमिट टेक करेंगे तो यहाँ एन चल रहा है, बाकी सारे टर्म्स में भी एन है, तो ये सारा टोटल हो गया जीरो, क्या बचा, केवल वन बचा, तो वन लिखा हुआ है, ठीक है। अप्लाई करा p-test, तो यहाँ वी एन का मान कितना है, वन अपॉन एन की पावर जीरो, तो एन की पावर जीरो कर दी, तो यानी पी का मान कितना आ जाएगा कंपेयर करने के बाद, जीरो आ गया। और जीरो क्या है, जीरो हो जाएगा लेस देन वन, मतलब जीरो क्या है, एक से कम है। और जब पी का मान एक से कम होगा तो सीरीज क्या कहलाएगी, डाइवर्जेंट कहलाएगी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डाइवर्जेंट हो जाएगा। तो हमने यहाँ लिख दिया डाइवर्जेंट, और ये भी हो गया सीरीज क्या कहलाएगी, डाइवर्जेंट। भाई वी एन डाइवर्जेंट है तो यू एन भी क्या होगा, डाइवर्जेंट होगा। तो इस तरीके से देखिए जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है वो भी सॉल्व हो गया है, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो इस तरीके से हमने रिप्लेस कर करके तीनों सवाल सॉल्व कर दिया। आपको रिप्लेस नहीं करना है भाई, आपको अलग-अलग सवाल लगाने, तीनों का स्क्रीनशॉट्स आपने ले लिया होगा। अब क्या करेंगे यहाँ पे, ये जो नीचे के तीन सवाल है ये एक जैसे लगेंगे, लगने इसमें भी सीरीज है, लेकिन यहाँ पे देखिए ये आपको दो आपको नंबर दिख रहे होंगे, पावर है, मतलब यहाँ पे बाइनोमियल थ्योरम से ये सारे सवाल लगने वाले हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट आपने ले लिया है। अब पूरा इरेज करके हम आपको ये तीनों सवाल भी सॉल्व करवा देते हैं। अब यहाँ पे देखिए अब हम लगाएंगे क्वेश्चन नंबर फोर, जिसमें सबसे पहले क्या करेंगे, इसे यूएन मान रहे थे। अब देखिए इन, इसमें सिग्मा तो चल नहीं रहा है, अगर सिग्मा होता तो हम यहाँ पे सिग्मा मानते, जब सिग्मा है ही नहीं तो यानी अगले जो स्टेप बताते थे सिग्मा हटाकर, तो वही लिख दिया यूएन मान लिया, ठीक है। अब इसे कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर पावर में अगर आप इधर देखेंगे तो वन बाई टू है, ऐसे भी सवाल आ सकता है, ऐसे भी आ सकता है। भाई पावर वन बाई टू का मतलब भी क्या होता है, अंडर रूट ही होता है, तो हमने यहाँ पे अंडर रूट लगाकर लिख दिया है। अब इसे देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे हमने लिखा है यूएन बराबर यहाँ अंडर रूट एन है तो आप इतना दिमाग में रखिएगा कि जो इधर स्टेप होता है उसे कैंसिल करना होता है। तो कैंसिल करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर भी हम अंडर रूट एन कॉमन ले लेंगे। इस वाले स्टेप से देखिए हमने अंडर रूट एन कॉमन ले लिया। जब कॉमन लिया तो यहाँ बचा one plus one upon n, और अब हमने अंडर रूट ना लगाकर पावर वन बाई टू लगा दी, आगे चल रहा है माइनस अंडर रूट एन। देखिए स्टेप में क्या किया, इस वाले टर्म से अंडर रूट एन कॉमन लिया, क्या बचेगा, यहाँ एन निकाल लिया ना, क्या बचा one plus one upon n आ गया, मतलब एन इसके नीचे पहुँच गया। अब इस पूरे पर अंडर रूट ना लगाकर हमने पावर वन बाई टू लगा दी, मतलब तो दोनों का सेम हुआ। यहाँ पे इसलिए पावर वन बाई टू है क्योंकि अब हम अप्लाई करने जा रहे हैं फॉर्मूला, ठीक है। आगे जैसा चल रहा है लिखा रहने दिया। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ लिखा यू एन बराबर, देखिए ये अंडर रूट एन है, इसे भी ऐसे ही रहने दिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसे पढ़िए एक्स, ठीक है, वन अपॉन एन क्या है अभी एक्स है, तो वन प्लस एक्स की पावर में एन, मतलब वन अपॉन टू का काम कितना है एन का, फॉर्मूला ये वाला लग जाएगा वन प्लस एक्स की पावर एन वाला, मतलब बाइनोमियल थ्योरम लगेगी। तो इस थ्योरम के अकॉर्डिंग हमने आपसे क्या कहा, जितनी पावर है उतना ही इसके मल्टीप्लाई में ले आएँगे, मतलब एक्स के मल्टीप्लाई में ले आएँगे। तो ये हो गया देखिए one plus one upon two one upon n. देखिए वही तो बताया, जितना हमारा पावर में है उतना ही मल्टीप्लाई में ले आए, बाकी सब सेम रखा। अगला स्टेप देखिए प्लस है तो बाकी के सारे सिंबल्स तो प्लस ही रहने वाले हैं। देखिए यहाँ पे तो वन अपॉन टू आ गया। अब अगले स्टेप में क्या होता है, एन एन माइनस वन होता है। तो देखिए ये एन का काम यहाँ कौन कर रहा है, वन अपॉन टू, तो ये हो गया एन, फिर हो गया एन माइनस वन हो गया, आ गया ना समझ में, एन एन माइनस वन। अब यहाँ पे क्या है, वन अपॉन एन, ये एक्स का काम कर रहा है, यहाँ एक्स की पावर वन है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स की पावर टू हो जाएगी। मतलब जब आप सॉल्व करेंगे वन अपॉन एन का होल ऑफ स्क्वायर तो कितना आएगा, वन अपॉन एन स्क्वायर आ गया, ठीक है। और अपॉन में क्या होता है, जितनी पावर उतना ही उसका फैक्टोरियल। अब आप चाहें इसके आगे एक स्टेप और सॉल्व कर सकते हैं, ये वाला, थर्ड वाला, फोर्थ वाला, जितना चाहे कर सकते हैं, लेकिन हमें जितनी ज़रूरत है उतना ही काम करेंगे। बस यहीं तक हमने दो स्टेप इसके लिखे और आगे एंड सो ऑन लगा दिया। बस ब्रैकेट को कर दीजिए बंद और आगे चल रहा है माइनस का अंडर रूट एन, इसे लिख दिया। आगे ना समझ में, अगर जरूरत पड़ती तो हम आगे थर्ड स्टेप लिखते, वरना रहने दीजिए, ठीक है। अब देखिए इसे सॉल्व करेंगे, यहाँ लिखा यू एन बराबर अंडर रूट एन, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इस अंडर रूट एन को इसके अंदर पहुँचा रहे हैं, तो पहुंचाते हैं, यानी इसकी इसके मल्टीप्लाई हुई, इससे इसकी मल्टीप्लाई होगी, ऐसे इन दोनों से मल्टीप्लाई करा, तो जब इसकी इससे हुई अंडर रूट एन आ गया, प्लस लगाया। अब देखिए यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जब ये वन अपॉइंट टू तो ऐसे ही रहा, यहाँ पे अंडर रूट एन है, ये एन है, जब दोनों आपस में कैंसिल होगा तो क्या बचेगा, one upon under root n बचेगा। वही बता चुके हैं, इस एन को आप लिख सकते हैं under root n under root n, तो एक अंडर रूट से एक अंडर रूट कैंसिल, एक अंडर रूट बचा, ठीक है। फिर क्या है, प्लस है लगा दिया, ऊपर है वन अपॉन टू लिखा रहने दिया, one upon two minus one होगा माइनस वन अपॉन टू।
अपॉन में क्या है, ये भी टू चल रहा है। फैक्टोरियल टू का भाई मतलब होता है टू, यानी टू इंटू वन टू आ गया। ऊपर क्या चल रहा है यहाँ पे, वन अपॉन एन स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ अंडर रूट एन है, यहाँ पे अपॉन में एन स्क्वायर है। आप चाहें तो इस चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं, वन अपॉन एन स्क्वायर ऐसे भी तो लिख सकते हैं भाई, वहां पे जो एन स्क्वायर है यहीं पर तो आएगा। अब यहाँ पे एन की पावर टू है, यहाँ पर एन रूट टू मतलब एन रूट में है, तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा one upon n root n. कैसे आया देखिए, ये एन स्क्वायर हम आपको यहाँ पे बताते हैं, ये है एन स्क्वायर और ऊपर चल रहा है रूट एन, आपको इसे सॉल्व करना है। तो यहाँ पे इस एन स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, एन इंटू एन, और एक एन को हमने मिटाल कर लिख दिया under root n under root n, इसका मतलब एन स्क्वायर ही है, ठीक है। मल्टीप्लाई में अंडर रूट एन चल रहा है तो एक अंडर रूट से एक अंडर रूट कैंसिल, क्या बचा, एन अंडर रूट एन बचा, तो यही लिखा है हमने, ठीक है। अब आगे क्या है, आगे हमने एंड सो ऑन लगा दिया और आगे चल रहा है माइनस का अंडर रूट एन। तो हमने जब इसे अंदर पहुंचाया ब्रैकेट सॉल्व हो गई। अब ये देखिए प्लस का ये माइनस का अंडर रूट एन कैंसिल हो गया, इतना स्टेप बचा है तो इसे भी लिख लेते हैं। ये हो गया यू एन बराबर one upon two root n, फिर क्या देखिए प्लस माइनस हो गया माइनस। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं, ये टू सारे मल्टीप्लाई में आ जाएंगे नीचे डेनोमिनेटर में, तो टू इंटू टू कितना हुआ फोर, फोर इंटू टू कितना हुआ एट, तो ये आ जाएगा एट एन रूट एन आ गया, ठीक है, प्लस लगाया एंड सो ऑन। तो ये यू एन का मान मिल गया। अब वी एन निकालेंगे तो वी एन बराबर जो बताया, वी एन क्या होता है, एन की हाईएस्ट पावर होती है, लेकिन साथ में पहला टर्म हम लिख लेते हैं एन वाला, तो यानी वी एन कितना आ जाएगा, वन अपॉन रूट एन आ जाएगा, ठीक है। तो ये वी एन हमारा आ गया। अब यहाँ से क्या करेंगे हम, कंपेरिजन टेस्ट लगाएंगे, तो लिखेंगे अप्लाई कंपेरिजन टेस्ट, तो लगा देते हैं, लिखा limit n tends to infinity, लिखा u n upon v n. U n का मान ये वाला रखेंगे ऊपर लिमिट लगाकर, limit n tends to infinity कितना दे रखा है, one upon two root n minus one upon eight n root n plus and so on, ये आ जाएगा, ठीक है, ब्रैकेट लगा दिया हमने। अपॉन में देखिए वी एन का मान कितना है, वन अपॉन रूट एन। अब देखिए यहाँ पे इस वन अपॉन रूट एन को कैंसिल करेंगे तो ऊपर से वन अपॉन रूट एन निकाल लेंगे, जिससे वो कैंसिल हो जाएगा, वन अपॉन रूट एन से one upon root n cancel हो जाएगा, क्या बचेगा देखिए, ये हमने लिखा limit n tends to infinity, जब हमने कॉमन लेके ऊपर नीचे काट दिया उसके बाद बचेगा वन अपॉन टू, देखिए इसको तो निकाल लिया, यहाँ बचा minus one upon eight n plus and one, ये स्टेप बचेगा, इस रूट को भी तो बाहर निकाल लिया, ठीक है, ये स्टेप बचा। अब जब लिमिट टेक करेंगे तो यहाँ एन चल रहा है, वन अपॉन इन्फिनिटी बनेगा, जीरो हो गया, ये भी जीरो, आगे आगे जितने टर्म्स होंगे वो सारे जीरो होंगे, क्या बचेगा, केवल वन अपॉन टू बचेगा। वन अपॉन टू क्या है, एक फाइनाइट नंबर है, ठीक है, यानी काउंटेबल है, तो ये हमने निकाल लिया, कंपैरिजन टेस्ट फाइनाइट आ गया। अब क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे p-test, तो लिखा हमने अप्लाई P test, P test के लिए क्या होता है, सिग्मा वी एन बराबर, वी एन का मान कितना है, वन अपॉन, अब देखिए रूट एन है तो रूट नहीं लिखेंगे, एन का मान मतलब एन की पावर आ जाएगी वन अपॉन टू, क्योंकि हमें कंपेयर करना होता है पावर को, तो अंडर रूट का मतलब क्या है, वन अपॉन टू लगा दिया, कंपेयर करते हैं तो लिखा हमने compare with sigma one upon N की पावर पी, कंपेयर करेंगे तो पी का मान कितना आ जाएगा, वन अपॉन टू। अब बताइए वन अपॉन टू क्या है, ये लेस देन वन हो जाएगा, मतलब कि एक से कम हो गया, और जब एक से कम पी का मान है तो सीरीज क्या कहलाएगी, डाइवर्जेंट। तो यहाँ लिखेंगे हेंस, बिल्कुल वही same line, hence by P test sigma V N is divergent, ठीक है, डाइवर्जेंट पूरा स्पेलिंग लिख लीजिएगा, divergent, so sigma U N be the also divergent. तो यानी कि ये जो हमारा सवाल नंबर चार था ये कैसा आया, ये सीरीज जो है वो डाइवर्जेंट कहलाएगी। तो आप इसका भी पूरे का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखिए उसके बाद सवाल नंबर पांचवा, मतलब इसमें देखिए कैसे करेंगे, ये भी सवाल सेम वैसे ही है। इसमें पहले से क्या मानेंगे, यूएन मानेंगे, तो हम इसी में हो रिप्लेस कर देते हैं। क्या दे रखा है, एन क्यूब है, तो हमने इस वाले अंडर रूट को हटाया और यहाँ पे कितना दे रखा है, एन क्यूब लिखा है, फिर है प्लस वन और होल ऑफ पावर है वन अपॉन टू, साथ में इधर कितना लिखा है, माइनस में दे रखा है एन क्यूब और ये भी पावर कितनी है, वन अपॉन टू है। अब हमें इसे सॉल्व करना पड़ेगा। देखिए जैसे कि हमने पहले अंडर रूट एन कॉमन लिया था, लेकिन इसमें देखिए, इसमें जब आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ कितना लिखा है, पावर जब मल्टीप्लाई होगी तो एन की पावर थ्री बाई टू हुआ, यानी कि यहाँ पर से भी हम एन की पावर थ्री बाई टू ही कॉमन लेंगे। कैसे लेंगे, देखिए यहाँ से एन क्यूब बाहर निकालेंगे, क्या निकालेंगे, एन क्यूब बाहर निकाल लिया, ये लीजिए निकाल लिया। जब ये हमने एन क्यूब बाहर निकाला तो भाई इस पर पावर भी तो चल रही है, तो पावर भी बाहर आएगी, सेम इस तरीके से बाहर आएगी, तो पावर पावर मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो कितना आ जाएगा, थ्री बाई टू ऐसे आ जाएगा, ठीक है। अंदर क्या बचेगा, वन प्लस वन अपॉन में एन क्यूब ये बचेगा। देख लीजिए ना भाई, जब हमने एन क्यूब निकाला तो ये एन क्यूब इसके नीचे पहुंच जाएगा, आ गया, पावर है वन बाई टू जैसा था वैसे ही रहेगा। आगे क्या चल रहा है, यहाँ पे अंडर रूट हट जाएगा, ये क्या आ जाएगा, थ्री बाई टू हो गया, ठीक है, मतलब थ्री अपॉन में टू है, सही से लिखिएगा। अब क्या करेंगे, यहाँ पे जो अंडर रूट ये जो है एन की पावर थ्री बाई टू ऐसे ही रहेगा, ये वाला फॉर्मूला चेंज थोड़ा सा हो जाएगा। कैसे, यहाँ पे क्या है, ये same one upon two power आई, यहाँ पे क्या हो गया, क्यूब हो गया, फिर एन एन माइनस वन, मतलब एन का काम तो वन अपॉन टू ही कर रहा है, इसमें कोई भी वो करना नहीं है, एन एन माइनस वन हो गया। अब फिर क्या होता है, एक्स की पावर होती है, एक्स यहाँ क्या चल रहा है, एक्स का मतलब है वन अपॉन एन क्यूब। अब अगर आप वन अपॉन एन क्यूब की पावर कितनी करेंगे, कितनी चल रही है हमारी टू, तो एन क्यूब की पावर जब टू करेंगे तो ये पावर इससे मल्टीप्लाई करेगा, मतलब कितना आ जाएगा, एन की पावर सिक्स हो जाएगा। आया ना समझ में, क्या किया है, X का स्क्वायर किया है और x का काम यहाँ वन अपॉन एन क्यूब कर रहा है। इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा? वन अपॉन एन की पावर सिक्स। अब जितनी पावर उतना फैक्टोरियल, मतलब पावर कितनी लगाई? टू, तो उतना ही फैक्टोरियल आ जाएगा। बस इतना ही एक्सपेंड करिए, ज्यादा नहीं करना है। आगे क्या चल रहा है? माइनस में एन की पावर थ्री बाई टू लिख दिया। अब देखिए सेम वही चीजें इसे अंदर पहुंचाते हैं। अंदर जब हमने इसे पहुंचाया तो अब ये क्या आ जाएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा n की power three by two, plus लगाया, इसकी यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे देखिए वन अपॉइंट टू ऐसे ही रहा। ये है n की पावर थ्री बाई टू, यहाँ है n की पावर थ्री। अब इसे साइड में सॉल्व करते हैं, देखिए ये है n की पावर कितनी चल रही है, थ्री बाई टू, और क्या सॉल्व करना है, वन अपॉन एन क्यूब ये लिखा है। तो हम यहाँ से n की पावर थ्री बाई टू को नीचे ले आते हैं। जब ये नीचे आएगा तो वन अपॉन एन की पावर कितनी हो जाएगी, three minus three by two ऐसे हो जाएगा। सॉल्व करिए, तीन दूनी छः, छः में से तीन जाएगा, मतलब एलसीएम लेके सॉल्व कर रहे हैं। देखिए कितना आएगा, वन अपॉन एन पावर में देखिए तीन दूनी छः, छः में से तीन गए तीन, मतलब कितना आया थ्री बाई टू ही आ गया। तो भाई यानी जब आप इसे इसे अंदर ले जाएंगे तो यहाँ कितना आ जाएगा, n की पावर थ्री बाई टू ही रहेगा। आगे सॉल्व करिए, इसे सॉल्व करेंगे इतना ही रहेगा। यहाँ पर देखिए ये पावर थ्री बाई टू है, इससे मल्टीप्लाई करते हैं, ये है n की पावर थ्री बाई टू, नीचे ले जाएंगे तो ये कुछ ऐसे आएगा, वन की पावर n की पावर सिक्स है और ये जब नीचे आएगी तो n की power minus three by two हो गया। सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, six minus three by two, तो कितना आ गया वन अपॉन एन की पावर छह दूनी बारह माइनस तीन, बारह में से तीन का कितना आ गया नाइन बाई टू। ये सब आपको लिखना नहीं है, हम आपको रफली सॉल्व करके दिखा रहे हैं। चाहे तो वैसे आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, यानी जब आपको इससे इससे ये कैंसिल होगा तो कितना बचेगा, n की पावर नाइन बाई टू बचा। तो हमने इसे इरेज किया और लिखा n की पावर नाइन बाई टू। साथ में यहाँ पे कितना चल रहा है, इधर चल रहा है n की पावर थ्री बाई टू। अब देखिए ये प्लस का power n by three by two और यहाँ पे माइनस का कैंसिल हो गया। इतना स्टेप बचा है, देखिए कितना बचा है टू, यहाँ पे है n, n की पावर थ्री बाई टू इतना बचा, माइनस लगाया, देखिए प्लस माइनस तो माइनस ही रहा। यहाँ सॉल्व करेंगे दो दूनी चार दूनी आठ, इतना ही रहेगा। लेकिन यहाँ पर क्या चल रहा है, n की पावर नाइन बाई टू चल रहा है, तो हमने इसे इरेज करके n की पावर नाइन बाई टू लिख दिया। अब देखिए हमने आपसे क्या कहा, वी एन जो होता है वो आप फर्स्ट टर्म लिख लेंगे लेकिन केवल n वाला, तो वन अपॉन कितना हो जाएगा ये n की पावर थ्री बाई टू। अब दोनों मान निकालिए, फॉर्मूला लगाएंगे, मतलब वही कंपेरिजन टेस्ट लगाएंगे। यहाँ पे मान पूरा चेंज हो जाएगा, ये ये चल रहा है n की power three by two minus लगाया, यहाँ पे कितना चल रहा है, ये चल रहा है n की पावर नाइन बाई टू चल रहा है, अपॉन में चल रहा है n की पावर थ्री बाई टू चल रहा है। अब देखिए ये एन की पावर थ्री बाई टू है, इसे कॉम, ये नीचे है, इसे कैंसिल करने के लिए ऊपर से एन की power three by two common लेंगे, कॉमन लेंगे कैंसिल होगा, क्या बचेगा, यहाँ बचेगा वन अपॉन टू, माइनस लगाया, यहाँ पर देखिए कितना बचेगा, मेन काम यहीं पर है, यहाँ पर हो जाएगा वन अपॉन एट तो है ऐसे ही रहेगा, लेकिन जब आप यहाँ से वन अपॉन एन की पावर थ्री बाई टू निकाला, ठीक है, थ्री बाई टू निकाल लिया, यहाँ पे कितना बचा, केवल एन की पावर थ्री ही तो बचेगा। भाई देख लीजिए सॉल्व करके, यहाँ पर अगर हम इसे तोड़ के लिखें वन अपॉन एन की पावर नाइन बाई टू है, इसे अगर हम तोड़ के लिखें तो एन की पावर थ्री बाई टू हो गया और वन अपॉन एन क्यूब हो गया, तो इंटू थ्री जोड़ेंगे कितना, मल्टीप्लाई करेंगे नाइन बाई टू ही आएगा, तो ये थ्री बाई टू तो बाहर निकाल ही चुके हैं, क्या बचा, एन क्यूब बचा ना, तो वही हमने यहाँ पे लिखा है। आ गया ना समझ में, इतना टर्म बचा। अब लिमिट टेक करेंगे तो यहाँ एन है, ये तो जीरो हो ही जाएगा, आगे सारे टर्म्स में एन होगा वो भी जीरो हो गया, कितना बचा वन अपॉन टू, तो ये फाइनाइट है। p-test लगाएंगे तो यहाँ सिग्मा वी एन लिखा, यहाँ पे भाई पहले अगर सवाल में आपने फिफ्थ वाले में फोर्थ वाले में सिग्मा ना लगाया हो, सिग्मा लगा लीजिएगा, ठीक है। सिग्मा में लिखेंगे एन की पावर अब कितनी चल रही है यहाँ पर थ्री बाई टू चल रही है, लिख दिया। अब थ्री बाई टू कंपेयर करेंगे तो पी का मान कितना आ गया थ्री बाई टू, और थ्री बाई टू का मतलब क्या होता है डेढ़, मतलब एक और आधा, तो इसका मतलब क्या है ये हो जाएगा एक से ज्यादा, और जब एक से ज्यादा है तो सीरीज क्या कहलाएगी हमारी, मतलब वी एन हो गया कन्वर्जेंट, और जब वी एन कन्वर्जेंट है तो यू एन भी क्या होगा, ऑल्सो बी द कन्वर्जेंट. तो आप इस पूरे का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये जो छोटी छोटी सी कैलकुलेशन है इसे कर लीजिएगा, बाकी तो सब सेम बिल्कुल वैसे ही चल रहा था। अब चाहते हम तो यहाँ पर से ये जो थ्री बाई टू पावर में है इसे हम कॉमन भी ले सकते थे, तो कॉमन ले लेते तो वैसे ही वो चीज़ हट जाती। अगर आप चाहें तो ऐसे चला लीजिए, सब करना तो वही सेम है, वही यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दी, चाहते तो पूरे स्टेप से कॉमन निकाल लेते, ये माइनस वन बचता, ठीक है, वैसे भी सवाल लग सकता है, दोनों ही सेम होते, नीचे आने के बाद हमें मल्टीप्लाई करनी पड़ती, ठीक है, आता इतना ही। अब इसी तरीके से जो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखा है इसे आप लगाकर देखिएगा, एक हम थोड़ा सा आपको बताते थे, देखिए ये चल रहा है, सबसे पहले इसे हम क्या मानेंगे, यूएन मानेंगे, तो हमने लिखा, ये हम लिख देते हैं सवाल सिक्स लग रहा है, मतलब सॉल्यूशन नंबर सिक्स, और ये कौन सा था, फिफ्थ वाला। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, पहले यूएन मानेंगे, कितना यूएन चल रहा है, अंडर रूट एन की पावर फोर प्लस वन, और आगे लिखा है माइनस अंडर रूट एन की पावर फोर, आगे लिखा है माइनस वन। देखिए क्या करेंगे यहाँ पर, ए, पहले ये, पहले क्या करेंगे, इसको कॉमन बाहर निकाल लेंगे n की पावर फोर को। अब जब ये n की पावर फोर निकलेगी तो अंडर रूट का मतलब क्या है, ये अंडर रूट सहित निकलेगा, और अंडर रूट का मतलब क्या है, पावर वन बाई टू, मतलब इसकी पावर हो जाएगी वन बाई टू। सॉल्व करेंगे तो टू से फोर कैंसिल, मतलब टोटल अगर हम आपको बताएं तो एन स्क्वायर निकला है बाहर। तो आप इस सबको ना लिखकर डायरेक्ट लिखेंगे, जब आप इससे बाहर निकालेंगे तो एन स्क्वायर निकलेगा। आ गया ना समझ में, ये एन स्क्वायर कैसे आया। अब अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा वन प्लस एन की पावर फोर, और ये हमने पावर अंडर रूट हटाकर वन बाई टू लगाया। भाई एन की पावर फोर निकाला था ना, अंडर रूट के साथ निकलेगा तो तो ये सॉल्व करके दिखा दिया। अब यहाँ वन बचा, ये इसके नीचे पहुंच गया, ठीक है, अंडर रूट हटा के वन बाई टू लगा दिया, माइनस लिखा। यहाँ पे क्या चल रहा है, इसमें से भी सेम वही करेंगे, एन स्क्वायर निकाला मतलब एन की पावर फोर निकाली, अंडर रूट के साथ निकलेगी, सॉल्व करेंगे इतना आएगा, क्या बचेगा वन माइनस एन की पावर फोर और वन अपॉन टू। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ भी एन स्क्वायर है, यहाँ भी एन स्क्वायर है, तो पहला काम आप ये करिए टोटल से एन स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, अंदर क्या बचेगा one plus one upon N की पावर फोर, फिर टोटल पावर दे रखी है वन बाई टू, माइनस लगाया वन माइनस वन एन की पावर वन अपॉन फोर और फिर यहाँ पे कितना दे रखा है वन अपॉन टू। आप इसे ऐसे लिख लीजिएगा। अब यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा, देखिए बाइनोमियल थ्योरम का ये पावर यहाँ पे आ जाएगी, ये पावर यहाँ पे आ जाएगी, बस इसमें इतना करना है आपको कि यहाँ पर एक वन प्लस एक्स की पावर इनका लगेगा, देखिए प्लस लगाए ना, यहाँ पे माइनस लगाए तो यहाँ पे वन माइनस एक्स की पावर एन का फॉर्मूला लग जाएगा, जो हमने आपको ये फॉर्मूला बता दिया। फॉर्मूला सेम होता है, बस अल्टरनेट में चलता है। सॉल्व करेंगे तो कई सारी चीज़ें आपस में कैंसिल हो जाएंगी। कैंसिल होने के बाद जब आप फॉर्मूला दोनों का अप्लाई कर दें तब कुछ चीज़ें कैंसिल होंगी। कैंसिल होने के बाद आपको बता रहे हैं एन स्क्वायर के अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। उसके बाद यही आपको करना है, वी एन निकाल लेंगे, जो भी पहला टर्म होगा एन का वो, फिर यही अप्लाई करना है कंपैरिजन टेस्ट, अप्लाई करना है p-test, और आप बताइएगा कि सीरीज आपकी ये कन्वर्जेंट आई या डाइवर्जेंट आई। तो उम्मीद करते हैं कि ये जो सवाल है वो आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे और ये वाला लगा कर देखिएगा, आपकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो इस तरह से comparison test and p-test से अगर कोई भी सवाल आता है तो आपको ऐसे ही लगाना है, ज़रूरी नहीं है यही सब हमारे सीरीजेस आ जाए, लेकिन कोई भी आए आपको लगाना ऐसा ही है, ठीक है। जैसा भी सवाल हो लगाना ऐसा ही है, छोड़कर नहीं आना है। अब हम जब कल के क्लास में मिलेंगे तो पढ़ेंगे हम टेस्ट नंबर थ्री, ठीक है। तो इस क्लास में इतने रखते हैं, कल मिलते हैं सेम टाइम, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।